नमस्टार दोस्तो तो जैसे कि आप सब लोगों को पता ही है कि हमारी एक सीरीज चलती है यह हैश्टेग आस्क भरच जैन अब उस सीरीज के ऊपर मुझे रेस्पोंस सोडा सा कम मिला जैसे कि हमारे जो दूसरे वीडियो के ऊपर जो आप लोगों का प्यार है वो काफी जाद भी कर सकते हैं ताकि मुझे यह समझ में आया है कि आप आखर चाहते क्या है यहां पर आगर आपका कोई सजेशन हो हमारे वीडियो को लेकर तो प्लिस मुझे कमेंट किलूं तो आजकर जो हमारा वीडियो बन रहा है वो वीडियो बन रहा है बहुत ही important topic को لेकर और उस topic का नाम है storage calculation मतलब कि जब भी आप CCTV camera को install करते हैं और उसके अंदर जब hard drive का selection करते हैं तो हमारे clients हमारे customer या फिर आप भी confused होते हैं कई बार कि कितने terabyte की hard drive लें ताकि हम लोग हमारे client को 5 दिन की recording, 10 दिन की recording, 15 दिन की recording दे पाएं क्योंकि अभी के market के अंदर बहुत सारी technologies है, बहुत सारे megapixel वाले camera है, बहुत सारे codex है, बहुत सारे NVR है, बहुत सारे DVR है तो वहाँ पर हम थोड़े से confused हो जाते हैं कि जो हम camera install कर रहे हैं वो कितने दिन की recording उसके अंदर रुकने वाली है तो आज मैं बात करने वाला हूँ, इसी बारे में मेरा नाम है भरजेन और आप देख रहे हैं भरजेन YouTube चैनल को, अगर हमारा ये वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए, लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, तो चलिए शुरू करते हैं हमारे आज के इस वीडियो, किसी भी हार्ट ड्राइब का कैलकुलेशन करने के लिए, उस स्टूरेज को कैलकुलेट करने के लिए, हमने कुछ चीजों को समझना बहुत ज़रूरी है, कि ये जो स्टूरेज है, वो किस तर उसके उपर कौन से फैक्टर काम क करते हैं, कि वो कितने टेराबाइट, कितने जीबी का स्पेस एक कैमेरा आपका ले रहा है हार्ड ड्राइब के अंदर, तो उसके अंदर बहुत सारे फैक्टर है, एक एक करके उस फैक्टर को समझते हैं, सबसे पहला फैक्टर आता है, आपका DVR या फिर NVR, वो जो DVR और वो जो NVR है, वो कौन से कोडेक्ट पे काम कर रहा है, मतलब उसका कॉंप्रेशन कौन सा है, H.264 है, या फिर H.265 है, दुसरा यहाँ पर मेजर करता है, कि आप जो कैमेरा यूज कर रहे हैं, वो कैमेरा कितने मेगापिक्सल का है, वो वन मेगापिक्सल है, टू मेगापिक् पे उस camera को record कर रहे है मतलब कि आप D1 compression पे है H.264 के compression पे है या फिर 720p के compression पे है उसके बाद में जो दूसरा option आता है वो frame rate का आता है by default 25 frame rate है 30 frame rate है 15 frame rate है 12 frame rate है तो frame rate यहाँ पर बहुत ही एक important role play करती है जब भी आप camera की storage को calculate करते है क्योंकि आपको यह तो पता ही होगा कि frame rate होती क्या है frame rate एक second के अंदर एक camera करीबन 25 photo को click करता है उसको 25 की frame rate बोला जाता है मतलब कि जब भी हम एक video को play करते हैं वो video नहीं होता वो होता है group of the picture मतलब कि एक second के अंदर अगर 25 frame हमारी आपों के सामने से निकलेगी तो हमें वीडियो नजर आएगा अब उसको हम हमारी जरूरत के मुताबिक हम कम या फिर जादा कर सकते हैं लगता है कि यहां पर बहुत ही normal है तो आपर 15 frame rate कर दो कि तो obviously वो हमारी storage के उपर effect करेगा आगे की चीज़ आती है कि audio क्या आप उस camera के साथ में audio को record कर रहा है और इसके बाइद में आता है bit rate कि आपने उसकी bit rate क्या set की हुई है तो यह कुछ common factor है मोटा मोटी जिसको बोल सकते हैं कि यह सबसे बड़ा impact करते हैं और एक और चीज़ impact करती है वो होता है जब भी आपने जिस location पर camera को install किया है उस camera के सामने movement कितना है जितना ज़्यादा movement होगा वो camera उतना storage ज़्यादा consume करेगा दूसरे camera की मुताबिक तो यह जो कुछ factor है जो की effect करते हैं हमारे video के storage के उपर अब हम बात करते हैं कि इस चीज़ को calculate के से करें क्योंकि हम जब एक client के सामने बेठे हैं हम उनसे बात करते हैं तो वो directly हम से पुछते हैं कि इसमें कितने दिन की recording होने वाली है और वहाँ पर हमें एक static उत्तर देना होता है एक static answer होना चाहिए कि अगर आप 1TB के hard drive ले रहे हैं तो 5 दिन की recording है 7 दिन की recording है या 10 दिन की recording है और कई पर हम बिना calculation के कुछ बोल देते हैं और आगे जाकर उसके अंदर dispute खड़ा हो जाता है कि आपने बोला था इतने दिन की recording है और अब आ रहे हैं इतने दिन की recording तो यहां पर इस चीच के solution के लिए आज मैं आपके सामने एक software को लिखे आया हूँ वैसे यह जो software हैं वो जितनी भी ब्रांट है चाहिए आप DAOE यूज़ कर रहे हैं हिक विजन यूज़ कर रहे हैं पैनासोनी की यूज़ कर रहे हैं अगर आप DAOE और हिक विजन को compare करते हैं तो हो सकता है 10% का variation उसके अंदर हो कि यह के मेरा अगर आप calculate कर रहे हैं इस disc calculator के अंदर तो वो 30 GB बता रहा है उसके अंदर 34 GB बता रहा है या फिर 32 GB बता रहा है इससे ज़्यादा variation नहीं होता आज मैं आपको एक disc calculator देने वाला हूँ जो मेरे description box के अंदर है उस link पर आप click करके आपको disc calculator को download कर दिजिए download करने के मिझे यह disc calculator काफी अच्छा लगा क्योंकि इसके अंदर बहुत सारे variations है आपकी इस हिसाब से आप देखना चाहते हैं तो यह बहुत सारे उसके अंदर options हैं जो कि आपको मिल जाएंगे और आप एक अच्छा सा भीयो कोई design कर पाएंगे और अपने client के सामने बहुत अच्छे से आप बता पाएंगे कि आप उनको कितने दिन की recording देने वाले हैं या फिर आपकी requirement के हिसाब से आपको कितने टेरावाइट के hard drive को लेना चाहिए तो यह जो है आपने अभी जो मेरे जो description के अंदर जो link के अगर आप उसको डाउनलोड करते हो जो dropbox है उसमें सेवे एक software है उस software को जब आप इस्ट्रॉल कर ले हुए तो आपके पास में एक यह display बनेगा तो यहां पर इसको केसे यूज करना है आपको कि यहां पर एक streaming दिया है कि अगर आपके पास में चारनल का DVR है तो आप इसको एड इस्ट्रिमिंग करिए और आपके पास में चार का जो DVR है तो आप यहां पर 4 camera इस तरह से प्लस कर लीजिए अब यहां पर जो पेले दिया हुआ है वो है यहां पर कि आपका कौनसे नंबर का चैनल है तो यहां पर आपको चैनल नंबर मतलब camera नंबर 1 है तो यहां पर 1 आप कौनसे compression के उपर उसको record कर रहे है कि आपका जो DVR या NVR है वो H.264 या 265 है तो for example ज्यादा तर अभी जो लोग यूज कर रहे है वो H.264 यूज करते हैं तो यहां पर आप compression डाल दिजिए H.264 resolution के अंदर यहां पर आपको मिल जाएगा कि यह जो resolutions हैं काफी सारे resolution हैं आप कौनसे resolution पर आप set कर रहे हो क्या वो QVGA है CIF VGA है D1 है 1.3 Megapixel है तो आज कर जादा तर 1.3 Megapixel यूज करते हैं अगर IP camera की बात करें तो 1.3 Megapixel मैंने इसको select किया अब दिखें यहां पर पुछ रहा है frame rate की आपको यह camera जो आप करने वाले हो कौनसी frame rate के उपर install करने वाले हो तो आपने जैसे select किया 25 की frame rate पे आप उसको use करोगे और इसके अंदर आपको audio रखना है तो आप यहां पर क्लिक कर दीजिए तो यह audio का option है तो यहां पर एक क्लिक हो जाएगा तो audio का भी इसके अंदर calculate हो जाएगा इसी तरह से आप जो दूसरा camera है आपका तो यहां पर second number का camera यहां पर यह थार्ट number का camera और यहां पर इ दीजिए जो भी compression आप use करना चाहते हैं इस तरह से आप select कर लिजिए यहां पर आप जो मेगा पिक्सल कई बार क्या होता है कि हम एक ही DVR के अंदर अलग-अलग megapixel के camera भी use करते हैं तो वह आप select कर लिजिए मैं यहां पर फिलाल 1.3 ही रख रहा हूं जितने भी मैं रख रह रहते हैं आपकी जरूरत की मुताबिक और यहां पर यहां पर यह देखी कि तीन option है यहां पर नीचे पहला option है डिस्क रिकूर्मेंट दूसरा option है तो रेड केल्कुलेटर तो रेड केल्कुलेटर है वह थोड़ा upper segment है कि जहां पर आपके पास में जो आप DVR यूस कर रहे ह हो तो उसके अंदर आप कुनसी grade hard drive यूस कर रहे हो और उसके अंदर आप कितनी hard drive installation वाल आप कुरा जो आप setup लगा रहे हो जो NAS से related है तो वो उसके उपर में नहीं जाओंगा regular base पही बात करते तो यहां पर यह दिस्क requirement तो यहां पर आपकी जो डिस्क requirement कितनी आप कितने दि recording चाहते हो तो हमारा कोई client बोता है मुझे minimum 10 दिन की recording चाहिए तो यहां पर आप जैसे यहां पर यह 10 दिन आप डाल दीजे और इसको यहां पर click करिए तो यहां पर यह दिखे आपको बता रहा है कि 1758.16 GB आपको require हैगा मतलब कि 2TB की अगर आप hard drive लगा लेते हैं इसके अ यहां पर है कि recording days अगर आप वहां पर क्लाइंग बोड आए कि मुझे 4TB के hard drive लगानी है तो आप सिधा यहां पर 4TB की hard drive कर लिजे और calculate कीजे तो जैसे आपने 4TB की hard drive को select किया तो यहां पर आया गया अगर आपने 4TB की hard drive लगाई है तो करीबन 21 दिन और 6 गंडे की recording यह जो है वो ले लेंगे लेकिन इसके अंदर खास एक चीज़ का ध्यान रखीएगा कि इसके अंदर आप 10% प्लस माइनस करके चलिए क्योंकि वीडियो के पहले मैंने आपको बताया कि कुछ factors हैं जैसे कि प्रटिकुलर एक camera number 1 है वहां पर अगर moment बहुत जादा है तो वहां पर थोड़ा सा इसके अंदर प्लस हो जाएगा तो यहां पर आप 10% का variation पकड़ के चलिए ताकि आप कहीं पर भी गलत साब इतना हो अगर यहां पर 21 दिम बता रहा है तो आप बोलके चलिए कि 20 दिम की recording आएगी तो वहां पर हो sufficient रहेगा और काफी अच्छे से आप उस ची वह कितने दिन की recording ले रही है या पर आप जो hard drive इंस्टॉल कर रहे हैं उसके अंदर कितने दिन की recording आएगी तो इस तरह से आप बहुत अच्छे से calculate कर सकते हैं तो यह था आज के हमारे इस पूरे वीडियो के अंदर अगर आपको हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो प्ल परसेंट आपके वीडियो जो है उस हिसाफत में लेने की कोशिश करूगा मैंने अपने दिमाद में बहुत कुछ प्लान करके रखा हुआ है मुझे पूरी सीरीज निकाल लिए काफी लोग काफी वीवर्स काफी सब्सक्राइबर हमारे है जो मुझे बोलते रहे हैं कि सर आ आगे भी वीडियो बनाने वाला हो इसके बाद में हमारे कुछ सीक्यूरिटी सिस्टम से वीडियो की सीलिस स्टार्ट करेंगे फिर कुछ GPS टेकर से रिलेटेट तो जितने भी सेट्री और सेक्वरिटी की टेक्नलोजी आज मार्केट में एवलेबल है उसके बारे में बहु बने रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिये और दूसरे लोगों के साथ में शेर करिये थैंक यू वेरी मच पर वाचिंग वार वीडियो